Hello student, welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Kumaun University B.Ed III Semester का Gender, School and Society का जो आपका पेपर है उसका unit third Gender and Education, उसके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। और जिससे Unit 1 और 2 नहीं देखा है स्टूडेंट, डिस्क्रिप्शन पे प्लेलिस्ट दी गई है, आप वहाँ से जाइए, Unit 1 और 2 के क्वेश्चन नोट करिए और जल्दी ही इनकी answer series with chapter explanation channel पर आएगा, तो चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। देखिए पहला क्वेश्चन क्या कहता है कि what do you understand informal and non formal education, explain in detail. यानी कि आप इनफॉर्मल और नॉन फॉर्मल एजुकेशन से क्या समझते हैं। So what do you understand by primary education. Second देखिए क्या कहता है कि आप प्राइमरी एजुकेशन से क्या समझते हैं, यानी कि जो आपकी प्राइमरी एजुकेशन होती है उसके प्रॉब्लम्स हो गए, उसके इश्यूज हो गए, उसकी रेमेडीज़ हो गई, इनसे आप क्या समझते हैं। नेक्स्ट आता है explain the problem of universalisation of primary education and describe the effort for universalisation. यानी कि आप भैया इनसे क्या समझते हैं, जो यूनिवर्सलाइजेशन वाला जो कॉन्सेप्ट है उनसे आप क्या समझते हो, मतलब एक तरीके से जिसमें आपका fees distribution, mid day meal, everything जो सारी डिटेल आती हैं, उसके क्या एफर्ट्स हैं बाकी लोगों के लिए। फोर्थ क्वेश्चन हमारा कहता है कि जो प्रॉब्लम है किसकी, वेस्टेज की, जो हमारी प्राइमरी एजुकेशन में प्रॉब्लम्स होती हैं उनसे हम क्या समझते हैं। हमारी जितनी भी प्रॉब्लम्स हो गई, प्रॉब्लम्स का मतलब ये नहीं मतलब कि आप कुछ वेस्टेज वैसा समझ रहे हो कि वह कूड़ा कचरा नहीं, यहाँ पे एजुकेशन की बात हो रही है तो एक तरीके से जैसे आपकी प्रॉपर प्लानिंग नहीं होती, फैकल्टी हो गया आपका, गार्जियंस का हो गया, या पॉवर्टी हो गई, या बहुत सारे अलग अलग ट्रेडिशंस होते हैं रिगार्डिंग, वो सब हम अपने आंसर्स और चैप्टर एक्सप्लेनेशन में समझेंगे। क्वेश्चन फिफ्थ हमारा क्या कहता है कि what do you understand by the problem of stagnation in primary education. यानी कि स्टेगनेशन का मतलब क्या होता है, बेसिकली एक तरीके से फेलियर होता है किसी भी चीज़ के कंप्लीट कोर्स का, तो उससे आप प्राइमरी एजुकेशन में क्या समझते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा क्वेश्चन सिक्स क्या कहता है, what do you understand by secondary education, discuss in detail its problem. यानी कि आप सेकेंडरी एजुकेशन से क्या समझते हैं। सेकेंडरी एजुकेशन बेसिकली बात होती है जो आपकी नाइन टेंथ की होती है और हायर एजुकेशन में होती है, तो उसको हम सेकेंडरी एजुकेशन बोलते हैं। उसकी क्या प्रॉब्लम्स है, क्या क्या उसमें इश्यूज आते हैं, क्या क्या चीज़ें होती हैं, क्या करिकुलम में दिक्कतें आती हैं। नेक्स्ट है what do you understand by vocational education. Vocational education अपने आप में ही एक बहुत महत्वपूर्ण टर्म है, यानी कि पढ़ाई पढ़ाई के साथ साथ आप जो एक्स्ट्रा स्किल सिखाई जाती है to earn something, to earn your livelihood, अगर एक तरीके से मैं बोलूँ तो वो क्या होता है। क्वेश्चन एट हमारा कहता है कि भाई किस चीज़ की प्रॉब्लम बतानी है और रेमेडीज़ बतानी है आपकी वोकेशनल एजुकेशन की। ये टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट, इसे ध्यान से पढ़िएगा आप लोग। नेक्स्ट आता है कि आपके हायर एजुकेशन में क्या प्रॉब्लम्स होती हैं। क्वेश्चन टेन कहता है हमसे कि describe in brief the function of UGC, University Grant Commission. ये अपने आप में ही एक बहुत बड़ा टॉपिक है, तो इसके बारे में भी आप डिटेल में अच्छे से पढ़ोगे, चैनल के प्लेलिस्ट में जल्दी ही आने वाला है हमारे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहता है, discuss in brief the national policy on higher education and national enrolment policy. यानी कि भैया जो नई पॉलिसी एक तरीके से बात करें, नेशनल पॉलिसी क्या है हमारी एजुकेशन को लेके, और जो स्टूडेंट न्यू एजुकेशन पॉलिसी है उसके ऊपर भी जल्दी ही चैनल पे डेटा आने वाला है, जिससे आपको अच्छे से ईजिली समझ आ जाएगा कि नेशनल पॉलिसी क्या होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या देता है कि हिस्ट्री क्या है वायलेंस की अगेंस्ट वुमेन, यानी कि जो महिलाओं के प्रति अत्याचार और हिंसा हुआ एक तरीके से, उसके बारे में थोड़ा सा हिस्ट्री बताइए क्या है। तो ये था हमारे टॉप ट्वेल्व क्वेश्चंस आपके Gender and Education अगर चैप्टर की बात करें तो। उम्मीद करती हूँ कि आपके क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर कहीं ना कहीं काम आएंगे। ऐसे ही क्वेश्चंस के लिए और अलग सिलेबस के लिए मेरी प्लेलिस्ट ज़रूर देखिएगा। और अगर आपको चैनल अच्छा लगता है तो लाइक, कमेंट, शेयर और सबसे इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हूँ आपसे अगले लेक्चर में। Thank you class.